मैं बताने वाली हूँ, जी हाँ, सोमवारी कितना करना है। जी हाँ, अक्सर अपडेट आ रहा है कि 8 करना होगा या 4 करना होगा या 2 करना। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज के वीडियो में आप सभी का स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ, जी हाँ, सोमवारी कितना करना है। अक्सर अपडेट आ रहा है कि 8 करना होगा या 4 करना होगा या 2 करना होगा, तो फाइनली मैं बता दे रही हूँ जो शुरू का 2 होगा, जी हाँ, एक 10 को है और एक है 16 को। जी हाँ, आप लोग ये 2 कर सकते हैं। और बीच में जो है वो मलमास का महीना है। जी हाँ, इस बार आप लोग अधिक मास जिसको कहते हैं वो भी लगा हुआ है, तो इसीलिए इसमें एक महीना तक कोई सोमवारी नहीं होगा। उसके बाद फिर आप 17 अगस्त के बाद जो सोमवारी आएगा तो आप लोग कर सकते हैं। तो 4 सोमवारी इस बार सावन में आप लोगों को करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना है। और पूजा पाठ जो है वो सावन में मन लगा के करें। और कहा जाता है कि सावन में शिव जी बहुत जल्दी अपने भक्तों की मुराद पूरा करते हैं, तो आप लोग बहुत तन मन धन से शिव जी की पूजा करें। और हर जगह, जी हाँ, सावन सावन सावन, मैं भी देखो सावन में हरा बिंदी, सावन में हरा चूड़ी पहनी हुई हूँ और मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रही हूँ। तो प्लीज़ अगर आप लोगों को हमारा ये छोटा सा मैं वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो जी हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कहा जाता है कि अधिक मास, जी हाँ, झंडा जब गड़ा जाता है तो पूजा नहीं किया जाता है। जी हाँ, मंदिर के जो दरवाजे हैं वो बंद हो जाता है और घर में लोग करते हैं, लेकिन मैं अपने गांव में देखी थी कि जब कहा जाता है मलमास जब लगता है तो देव जो भी भगवान होते हैं वो चले जाते हैं कहीं, और जहाँ झंडा गड़ाता है तो वहाँ चले जाते हैं। तो एक महीना या दो एक महीना तक कोई पूजा नहीं होता। जब झंडा उखड़ जाता है तो पूरा मंदिर का पट खुल जाता है। तो ऐसे होता है, ऐसे मुझे नॉलेज था। आप लोगों को कैसा मलमास का नॉलेज है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.